नमस्कार। जैसा कि आपने लास्ट वीडियो में जाना कि किसी भी Court Case में आपको क्या सब सावधानी बरतनी है और Court Case को कैसे आप जल्दी से डिसाइड करवा सकते हैं, तो फिर आज के वीडियो में आप जानेंगे कि आप, आपके वकील और कोर्ट किसी भी केस को कैसे शुरुआत में ही ख़त्म कर सकते हैं, यानी कि शुरुआत में ही किसी केस को कैसे डिसाइड कराया जा सकता है। तो बिल्कुल वीडियो में आखिर तक आप बने रहें और अगर वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो जाते-जाते एक बार लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तो आज सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि अगर आपको किसी मुकदमे को शुरुआत करना है, मुकदमा डालना है, तो शुरुआत आप कैसे करें। तो किसी भी सिविल मुकदमे को डालते वक्त उस मुकदमे से रिलेटेड जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट हैं, जितने भी डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं जो कि आपको उस मुकदमे को जिताने के लिए महत्वपूर्ण है और ज़रूरी है, तो उन सारे डॉक्यूमेंट को आपको अपने मुकदमे के साथ एनेक्स करने हैं, लगाने हैं और उसके साथ आपको फाइल करना है। और साथ में अगर कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जो कि आपके लिए ज़रूरी है लेकिन वो आपके पास आपकी कस्टडी में है नहीं, वह या तो दूसरी पार्टी के पास है या फिर किसी थर्ड पार्टी के पास है, तो आपको मुकदमे में इसकी जानकारी लिखनी है कि वह डॉक्यूमेंट किसके पास है और वह कहाँ से अवेलेबल कराया जा सकता है। अब आपने डॉक्यूमेंट के साथ अपने मुकदमे को तैयार कर कोर्ट में डाल दिया, फिर उस मुकदमे का सम्मन दूसरी पार्टी, अपोजिट पार्टी को जाएगा और उस सम्मन के मिलते ही, सम्मन के मिलने के बाद थर्टी डेज के अंदर अंदर दूसरी पार्टी ने अपना डिफेंस रखना है, अपना जवाब देना दे, जवाब दावा फाइल करना है, जिसे डब्ल्यू एस भी कहा जाता है। तो दूसरी पार्टी अपने जवाब दावे के साथ अपने फेवर के <clears throat> वह सारे डॉक्यूमेंट प्रस्तुत करेगा जो कि उसके लिए ज़रूरी है। अब जब जवाब दावा कोर्ट के रिकॉर्ड में आ जाता है तो फिर कोर्ट अगर रूटीन में चलती है तो वहाँ पर फिर रेप्लिकेशन आएगा, फिर इशू बनेंगे और केस जो है फिर गवाही में जाएगा, यानी कि एविडेंस में जाएगा। यानी कि रूटीन में उस केस को डिसाइड करने में काफ़ी लंबा समय लग सकता है। तो वहाँ पर आपको जवाब दावा आने के बाद तुरंत आपको उस जवाब दावे को स्टडी करनी है और आपको देखना है कि क्या उस जवाब दावे में या फिर उसके साथ लगाए गए डॉक्यूमेंट में किसी भी तरह का एडमिशन तो नहीं आया है, यानी कि किसी भी तरह से दूसरी पार्टी ने आपके केस को एडमिट तो नहीं किया, स्वीकार तो नहीं किया।
अगर वहाँ पर किसी भी तरह का एडमिशन आ रहा है तो फिर आप इमीडिएट एक एप्लीकेशन लगाएंगे ऑर्डर 12 रूल 6 CPC में, जिस एप्लीकेशन को डिसाइड कर कोर्ट उस एडमिशन के आधार पे वहाँ पर तुरंत Judgment पास करेगी और आपको रिलीफ वहीं पे मिल जाएगा। फिर अगर जवाब दावे को पढ़ने के बाद आपको लगे कि वहाँ पर उस जवाब दावे से कोई डिफेंस नहीं बन रहा, यानी कि उस केस में जो दूसरी पार्टी है वह कोई डिफेंस नहीं रख पाता है, तो उस केस में आपको ऑर्डर 15 रूल 1 में एप्लीकेशन लगानी है, जहां पर कि ऑर्डर 15 रूल 1 CPC, जहां पर कि पार्टी अगर किसी भी तरह के इश्यू पर नहीं है, ना तो लॉ पर और ना ही फैक्ट्स पर, तो कोर्ट इमीडिएट Judgment पास कर देगी। तो अगर आपको जवाब दावा के पढ़ने के बाद लगे कि वहाँ पर कोई डिफेंस नहीं है, ना तो लॉ के ऊपर और ना तो फैक्ट्स के ऊपर, तो आपको 15 रूल 1 की एप्लीकेशन लगानी है और कोर्ट उस एप्लीकेशन को डिसाइड कर वहीं पर आपको रिलीफ दे देगी और आपका मुकदमा वहीं पर डिक्री हो जाएगा और आपके पक्ष में वह मुकदमा शुरुआत में ही निर्णय आ जाएगा। अब अगर किसी दूसरी पार्टी ने आपके ऊपर मुकदमा किया है, सिविल केसेस को करा है और आपको सम्मन सर्व होता है, तो सम्मन के मिलने के बाद 30 दिन के अंदर अंदर आपने जवाब दावा फाइल करना है, डब्ल्यू एस फाइल करना है और वहाँ पर आपने plaint और उन plaint के साथ फाइल किए गए डॉक्यूमेंट्स, इन दोनों को स्टडी करनी है। अगर उन दोनों को स्टडी करने के बाद आपको लगे कि इंटायर plaint में कोई कॉज ऑफ एक्शन नहीं है, यानी कि इंटायर plaint में जितने भी फैक्ट्स दिए गए हैं उन फैक्ट्स के आधार पे जो रिलीफ मांगा गया है वह रिलीफ नहीं मिल सकता, तो इसका मतलब वहाँ पे उस केस में कोई भी कॉज ऑफ एक्शन नहीं है। तो यहाँ पर कॉज ऑफ एक्शन का मतलब यह होता है कि वो सारे फैक्ट्स जो कि किसी केस में दिए जाते हैं और उस फैक्ट और जिस फैक्ट्स के आधार पे रिलीफ मांगा गया है वह यहाँ पर कॉज ऑफ एक्शन कहा जाता है। तो अगर plaint और डॉक्यूमेंट्स को रीड करने के बाद आपको लगे कि केस में कॉज ऑफ एक्शन नहीं है, यानी कि उसको सत्य मान भी लिया जाए, उन सारे फैक्ट्स को सत्य मान भी लिया जाए, तो भी अगर वहाँ पर को आ, केस में मांगे गए रिलीफ नहीं दी जा सकती, तो इसका मतलब वहाँ पे कॉज ऑफ एक्शन नहीं है। तो आपको इमीडिएट ऑर्डर 7 रूल 11 CPC में एप्लीकेशन लगानी है और उस एप्लीकेशन को डिसाइड कर कोर्ट उस केस को तुरंत खारिज कर देगा, डिसमिस कर देगा for want of cause of action, और इस तरह से वह मुकदमा शुरुआत में ही ख़त्म हो सकता है।
फिर अगर मुकदमा को पढ़ने के बाद, मुकदमा प्लस डॉक्यूमेंट को स्टडी करने के बाद आपको लगे कि वह मुकदमा किसी भी लॉ के अंदर बार्ड है, यानी कि या तो वह टाइम बार्ड है, यानी कि लिमिटेशन एक्ट में दिए गए समय सीमा के अंदर वह मुकदमा नहीं डाला गया है तो वह मुकदमा टाइम बार्ड हो जाता है, या फिर वह मुकदमा किसी अन्य लॉ के अंदर बार्ड है, यानी कि वह मुकदमा आगे नहीं चल सकता, तो उस केस में भी आप ऑर्डर सेवन रूल इलेवन CPC में एप्लीकेशन लगा सकते हैं और उस एप्लीकेशन को डिसाइड कर कोर्ट उस मुकदमे को वहीं पर खारिज कर देगी। अब अगर ऊपर के सारे कंडीशन के होते हुए भी दोनों में से कोई भी पार्टी एप्लीकेशन लेके नहीं आती तो वह मुकदमा फिर एविडेंस में चला जाता है और फिर सालों साल का समय उसमें लग जाता है। तो ऐसी स्थिति में कोर्ट को अपनी सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए। साधारणतया कोर्ट किसी मुकदमे को बिल्कुल फाइनल स्टेज में आकर फिर पढ़ती है और उस पर अपना माइंड अप्लाई करती है, लेकिन अगर कोर्ट शुरुआत में ही मुकदमे से गो थ्रू होकर अपना माइंड अप्लाई कर यह डिसाइड कर दे कि इस केस में कॉज ऑफ एक्शन नहीं है, या फिर यह केस किसी कानून के अंतर्गत बार्ड है, या फिर डब्ल्यू एस में कोई एडमिशन आ रहा है जिस एडमिशन पे जजमेंट पास हो सकता है, तो कोर्ट दोनों पार्टी को सुनकर शुरुआत में ही उस केस को डिसाइड कर सकता है और इस तरह से शुरुआत में उस केस को डिसाइड कर कोर्ट के साथ-साथ दोनों ही पार्टी के समय की बचत हो सकती है और न्याय जल्द मिल सकता है। तो उम्मीद करता हूँ कि ये सारी जानकारी आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।